स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Unacademy में। तो बस आज का क्लास स्टार्ट करने से पहले देख लिया जाए सबसे पहले कि हम लाइव आ चुके हैं या नहीं। बस थोड़ा सा एक मिनट का समय लगेगा उसमें, फिर आज का सेशन हम करते हैं बच्चे स्टार्ट। तो यहाँ पर आप भी थोड़ा ऑडियो वीडियो बताइए कमेंट सेक्शन में कि ऑडियो और वीडियो प्रॉपर आ रहा है क्या आज की क्लास के लिए, प्लीज़ बताएं। यस यस बिल्कुल ठीक तो हो गया है मेरे ख्याल से तो जी। तो साहब आज का आपका सेशन किसके रिगार्डिंग है? आज का सेशन आपका होगा बच्चे Machine Hour Rate के regarding. Machine hour rate the most important topic रहता है जी। Machine hour rate the most important topic रहता है आपके CA Intermediate के लिए, और सब्जेक्ट है आपका बच्चे Cost Accounting, ठीक है ना। मैं आपको क्या पढ़ाऊंगा बच्चे Unacademy पे, मैं आपको पढ़ाऊंगा सीए का तैयारी करवाऊंगा। और जी देखिए, तो आज की क्लास किन बच्चों के लिए रेलेवेंट है पहले तो ये देख लिया जाए। आज की क्लास Cost Accounting का सेशन किन बच्चों के लिए रेलेवेंट है? जो बच्चे सीए इंटर का तैयारी कर रहे हैं, प्राइमरीली फोकस उनके लिए है। बट यस, सेकेंडरी फोकस किस पे है? जो भी Cost Accounting पढ़ रहा है बच्चे, उसमें एक चैप्टर आता है। कौन सा चैप्टर बच्चे? Cost Accounting में एक चैप्टर है ओवरहेड कॉस्टिंग के नाम से, ओवरहेड कॉस्टिंग। और इसमें एक टॉपिक रहता है सर, कौन सा टॉपिक? इस चैप्टर में टॉपिक रहता है Machine Hour Rate. और ये ये टॉपिक है बच्चे, Machine Hour Rate एक ऐसा टॉपिक है जिसने बहुतों की जिंदगी में उफान मचा रखा है। क्या सच में सर? हाँ सर, उफान कैसे मचा रखा है बहुतों की जिंदगी में? इस आप देखो, एग्जाम में क्वेश्चन आने की संभावना बहुत रहती है इसमें से, और बच्चों के सबसे ज्यादा जो डाउट्स रहते हैं वो इसी टॉपिक में रहते हैं, ठीक है ना। लेकिन हमारा ये टॉपिक सबसे स्ट्रांग होने जाएगा, ठीक है ना। आज Machine Hour Rate के बेसिक्स हम क्लियर कर लेंगे। अगर बेसिक्स क्लियर होने के बाद अगर आप एडवांस लेवल क्वेश्चंस पर जाते हो बच्चों, तब आपको जो दुविधाओं का सामना करना पड़ेगा उसके लिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, अदरवाइज हम आप हमें बच्चे Unacademy पे फॉलो कर सकते हैं। दूसरा, अगर स्टिल कोई दिक्कत आती है जैसे एडवांस लेवल क्वेश्चंस में, तो आप हमें इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप मुझे कर सकते हैं। मैं आपको जैसे आपका within within twenty four hours reply करने का पूरा कोशिश पूरा कोशिश किया जाएगा, ठीक है ना। ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, ठीक है सर। तो आज की क्लास में बच्चे टॉपिक क्या है आपका? Machine Hour Rate. तो सर Machine Hour Rate है क्या, पहले तो ये बताओ बच्चे। पहले तो मुझे आप बताओ कि मशीन्स कहां पर नॉर्मली पाई जाती हैं? सर फैक्ट्री में। बहुत बढ़िया।
तो एक फैक्ट्री है मान लीजिए, और वहां पर पड़ी हैं काफी सारी मशीन्स, या मान लेते हैं हम एक ही मशीन का चर्चा करते हैं, ठीक है ना। ये क्या है आपका बच्चे, ये है आपका फैक्ट्री, और इस फैक्ट्री में क्या पड़ी है बच्चे, यहाँ पर पड़ी है मशीन, ठीक है। ये क्या है बच्चे, मशीन। और अगर आपको बोला जाए कि इस मशीन पर होने वाले टोटल खर्चे, टोटल खर्चे इस मशीन पर होने वाले टोटल जो खर्चे हैं वो कितने हैं, यानी कि ओवरहेड्स, हाँ वेरिएबल भी बता सकते हो, फिक्स्ड भी बता सकते हो। टोटल खर्चों का जो शुल्क आता है वो कितना है, मान लीजिए पचास हजार रुपए। टोटल इस मशीन पर टोटल खर्चा कितना आता है आपका, मान लीजिए पचास हजार रुपए। और अगर मैं बोलूं आपको ये पचास हजार रुपये जो टोटल खर्चा आता है वो कब आता है, जब भी मशीन चलती है वन थाउजेंड आवर्स। मुझे बताना एक घंटे का खर्चा कितना हो गया, जल्दी बताओ। सर एक घंटे का खर्चा इसका मतलब पचास रुपए है। हाँ मेरे बच्चे, और जानते हो इसे आप क्या बोलते हैं अंग्रेजी में, सर क्या, Machine hour rate. Sir क्या हमारा ये आंसर होगा? हाँ बच्चे हाँ। अगर आप इतना सा ही टॉपिक है, बिल्कुल साधारण टॉपिक, और टॉपिक में क्या बात हमें सीखने को मिलती है, जितने भी हमारे खर्चे होंगे अगर हम उसको टोटल मशीन our से डिवाइड कर देंगे, जितना भी जितना भी वक्त मशीन ने काम किया, हमारा एक घंटे का मशीन का खर्चा आ जाएगा, जिसे आप क्या बोलेंगे, Machine hour rate. और इतना साधारण टॉपिक ही है, ठीक है ना, कोई लंबी चौड़ी बात नहीं है। सर ये बताओ कि एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं? बिल्कुल आते हैं। मैं आपको थोड़ा क्वेश्चन दिखाऊं कैसे क्वेश्चन सॉल्व किया जाता है, सर प्लीज दिखाओ ना। हाँ बच्चे इधर देखो, तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने ये रहा, टन टन टन, तो देखिए प्लीज। तो यस प्यारा क्वेश्चन देखिए प्लीज क्या कहता है। बोला कि आपको मशीन रेट निकालना है, मैंने कहा ठीक है। क्या क्या दे रखा है आपने, सिंपल बेसिक सी बात क्या ध्यान देनी है, इधर देखो मशीन रेट निकालना है ना, मशीन रेट का फॉर्मूला क्या होगा, जो भी आपके खर्चे होंगे, खर्चों को हम क्या बोलते हैं, ओवरहेड्स, इनडायरेक्ट खर्चे, यस। डिवाइड किससे करना है बच्चे आपको इस केस में, ओवरहेड्स को डिवाइड करना है टोटल मशीन are से। किससे डिवाइड करना है, मशीन are से आप डिवाइड करेंगे और आपका आंसर आ जाएगा। बस इतना सा ही काम है, ठीक है ना। अब मेन चीज बच्चे कहां पर डाउट पूछते हैं, बच्चे कहते हैं सर ये बताओ ओवरहेड्स कौन से, फिक्स्ड या वेरिएबल? मैंने कहा दोनों, फिक्स्ड खर्चा भी और वेरिएबल खर्चा भी, आप दोनों जो भी आएगा उसका आप ओवरहेड्स न्यूमरेटर में रखेंगे और डिवाइड किससे कर देंगे, डिवाइड बच्चे करेंगे मशीन are से। और ध्यान देना मशीन are भी कौन से लेने हैं आपको बच्चे, मशीन are लेने हैं प्रोडक्टिव मशीन आवर्स। कौन से, प्रोडक्टिव। सर अभी प्रोडक्टिव कौन से होते हैं ये हम आगे चर्चा करेंगे, फिलहाल के लिए चलते हैं क्वेश्चन करते हैं और क्या कहता है देखें प्लीज। बोला कि कॉस्ट ऑफ मशीन गिवन है उन्नीस हजार दो सौ, स्क्रैप वैल्यू गिवन है बारह सौ रुपया, ठीक है। और आपको क्या दे रखा है, effective working life of machine कितनी दे रखी है, टेन थाउजेंड आवर्स। हाँ यहां पर आपको वर्किंग लाइफ ईयर्स में नहीं गिवन, ये बता रखा है कि वर्किंग लाइफ है ना जो मशीन की, पूरी लाइफ में, पूरी लाइफ मशीन कितने घंटे में चलेगी, टेन थाउजेंड आवर्स, पूरी लाइफ मशीन की टेन थाउजेंड आवर्स है। इसका क्या मतलब, जैसे आपको इफेक्टिव लाइफ ईयर्स में गिवन होती थी बचपन में जब क्वेश्चन करते थे अकाउंट्स के, यहां पर किस में गिवन है आपको? आवर्स में गिवन है। बड़े ध्यान से मुझे एक बात बताना सर, क्या मान लीजिए अगर मैं पूछूं कि डेप्रिसिएशन कितना आएगा उस केस में जब आपकी कॉस्ट ऑफ the machine कितनी है उन्नीस हजार दो सौ, स्क्रैप वैल्यू कितनी है बारह सौ रुपया और लाइफ ऑफ मशीन कितनी है पांच साल। मुझे बताओ एक साल का डिप्रिसिएशन कितना आएगा? नहीं बताओ सर, ये आएगा eighteen thousand divided by five years, तो पर ईयर हमारे पास डिप्रिसिएशन कितना आ जाएगा? तीन हजार छह सौ रुपया एक साल का डिप्रिसिएशन आ जाएगा, हाँ या ना? यस। तो इसी तरह अगर मैं आपसे डिप्रिसिएशन पूछूं एक घंटे में कितना आएगा, तब तब जब डिप्रिसिएशन, बड़े ध्यान से सुना, एक घंटे का कितना आएगा जब पूरी लाइफ पूरी लाइफ मशीन कितने आवर्स चलेगी? टेन थाउजेंड आवर्स, पूरी लाइफ टेन थाउजेंड आवर्स। इससे क्या आ जाएगा बच्चे आपके पास eighteen thousand divided by ten thousand आपके पास आ जाएगा, ये आ जाएगा बच्चे eighteen thousand divided by ten thousand, एक रुपये अस्सी पैसे। तो ये जो डेप्रिसिएशन आया एक रुपये अस्सी पैसे, ये कौन सा आया? ये आया डेप्रिसिएशन पर आवर। और यहां पर जो डेप्रिसिएशन निकाला था वो कौन सा था? Depreciation per year. समझ आती है बच्चे आपको बात, हाँ या ना? सर ये तो बड़ा ही आसान है। अरे मुश्किल कहा किसने, ठीक है ना, ये बेसिक सी बातें आसान ही है। सर हमें ये बता दो डेप्रिसिएशन का भी एक घंटे का खर्चा जो आएगा वो क्या मशीन our में जुड़ेगा? जी हाँ बच्चे, Machine Hour Rate कहता क्या है, एक घंटे का खर्चा निकालना है और आपने क्या करना है, सारे खर्चों को ऐड करके न्यूमरेटर में रखना है, डिवाइड किससे करना है, टोटल मशीन our से। सर अब ये बताओ कि जो डेप्रिसिएशन का खर्चा है वो फिक्स्ड होता है वेरिएबल? हाँ ये अच्छा क्वेश्चन है, बड़े ध्यान से सुन लेना, ठीक है ना। डेप्रिसिएशन की बात लिखवा रहा हूं, यहां लिख लेना नोट, जो डेप्रिसिएशन का खर्चा है वो आपका फिक्स्ड है वेरिएबल, ये बताने जा रहा हूं, ठीक है ना। इधर देखो, ये डिपेंड करता है बच्चे क्वेश्चन पे। क्वेश्चन में जो लाइफ गिवन होती है, लाइफ ऑफ एन असेट, वो देखिएगा किसमें गिवन है। सर क्या मतलब? अगर लाइफ ऑफ असेट आपका किसमें गिवन है बच्चे, इन ईयर्स गिवन है, तो उसे क्या मान लीजिएगा, उसे मान लीजिएगा वेरिएबल खर्चा। डेप्रिसिएशन क्या है, एक वेरिएबल खर्चा है। वेरिएबल नहीं मानते, इसको मानते हैं फिक्स्ड। मैं एक बार रब करके लिख देता हूं, एक फिक्स्ड खर्चा। लेकिन अगर डेप्रिसिएशन आपको किस में गिवन है बच्चे, इन आवर्स में गिवन है, तो आप उसे क्या मानेंगे, एक वेरिएबल खर्चा मानते हुए चलेंगे, ठीक है ना।
ठीक है सर, हमें बात पता चल गई है, शाबाश। सर ये बताओ इस क्वेश्चन में डिप्रिसिएशन कैसे गिवन था? डिप्रिसिएशन की देखो लाइफ कैसे गिवन थी, ठीक है ना। लाइफ देखो, लाइफ ऑफ एन एसेट, इधर देखो लाइफ ऑफ एन एसेट क्या आवर्स में गिवन है? यस सर, बिल्कुल आवर्स में गिवन है। तो आप यहाँ डिप्रिसिएशन को कौन सा खर्चा मानते हुए चलेंगे? एज अ वेरिएबल खर्चा, ठीक है ना। लेकिन अगर यहाँ पर सिंपल बोल देता कि इफेक्टिव लाइफ ऑफ मशीन कितना है, फाइव ईयर्स, कितनी है फाइव ईयर्स, तो आपको इसका मतलब डिनोमिनेटर में क्या रखना पड़ता, ईयर। तब आप डिप्रिसिएशन को क्या मानते, एक फिक्स्ड खर्चा मानते हुए चलते, ठीक है ना। आगे देखते हैं, प्लीज बच्चे बड़े ध्यान से देखिए। तो हमारा डिप्रिसिएशन तो कितना आ गया, एक रुपये अस्सी पैसे, जिसको हमने क्या मानना है, एक वेरिएबल ओवरहेड्स मानते हुए चलना है, ठीक है सर। नेक्स्ट आपको क्या गिवन है, नेक्स्ट गिवन है average repair and maintenance charges per month. तो साहब आपको एक महीने के चार्जेस गिवन है, डेढ़ सौ रुपया खर्चा होता है, लेकिन हमें तो एक घंटे का चाहिए। और अगर मैं आपको बताऊं एक घंटे के एक महीने, इधर देखो खर्चा कितना गिवन है एक महीने का, और आपके सामने एक महीने के घंटे भी गिवन है। तो प्लीज बताओ इसका मतलब क्या मैं ऐसे बोल सकता हूं कि डेढ़ सौ रुपए का खर्चा आया है एक महीने का, और एक महीने में कितने घंटे हैं, एक सौ छियासठ। इसका मतलब क्या आ जाएगा, आपको इस एक घंटे का रिपेयर्स का खर्चा आ जाएगा, ठीक है ना, पॉइंट नाइन जीरो। आगे बच्चे आपको स्टैंडिंग चार्जेस गिवन है। अब सर स्टैंडिंग चार्जेस क्या होते हैं बच्चे, आपके फिक्स्ड चार्जेस कितने गिवन है, ये भी पर मंथ गिवन है, कितने हैं एक महीने के, पचास रुपए, और आपके पास एक महीने के घंटे भी हैं एक सौ छियासठ। इसको भी बच्चे वही पचास रुपए divided by one sixty six hours आपके पास आ जाएगा एक घंटे का स्टैंडिंग चार्जेस का खर्चा। आगे देखिए क्या गिवन है, आगे कहता power used by machine, power कितनी यूज करता है मशीन, फाइव यूनिट्स यूज होती है एक घंटे में, एक घंटे में पांच यूनिट, और एक यूनिट का खर्चा कितना है, एक यूनिट का खर्चा है बच्चे उन्नीस पैसा पर यूनिट। अब सोच के बताओ उन्नीस पैसा एक यूनिट का खर्चा है और एक घंटे में पांच यूनिट्स खर्च होती हैं, ये आ जाएगा खर्चा बच्चे पचानवे पैसा। तो सर पावर का खर्चा कौन सा होता है, फिक्स्ड होता है या वेरिएबल होता है? बच्चे पावर का खर्चा आप कौन सा मानते हो चलेंगे, वेरिएबल खर्चा, क्योंकि पावर कब यूज होती है, जब मशीन एक्चुअली चलती है। समझ आती है बात। लेकिन अगर खर्चा हो लाइटिंग का, लाइटिंग मतलब ट्यूबलाइट वगैरह चलने का खर्चा, उससे आप क्या मानते हुए चलते हैं, स्टैंडिंग खर्चा मानते हुए चलते हैं, ठीक है ना। ठीक है सर, तो हमें Machine Hour Rate निकालना है, तो इसका फॉर्मेट कैसा होगा वो सीख लेते हैं थोड़ा, ठीक है ना। प्लीज मेरे साथ साथ चलिए, इसका फॉर्मेट बना लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर कौन सा है, क्वेश्चन नंबर सेवन, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर सेवन हम क्या लिखेंगे, calculation of machine hour rate.
और कितना कितना आएगा? यस, कुछ खर्चे हमारे फिक्स्ड हैं, और फिक्स्ड को आप क्या मानते हुए चलेंगे? स्टैंडिंग एक्सपेंसेस भी बोलेंगे, ठीक है ना, स्टैंडिंग ओवरहेड्स। और हमारे कुछ खर्चे वेरिएबल हैं, वेरिएबल ओवरहेड्स की श्रेणी में आप उसे रखेंगे, ठीक है। और बस करना क्या, दोनों को ऐड करना है और आंसर, ठीक है ना, इतना सही काम होता है, और तुम क्या समझे। तो सबसे पहला खर्चा बच्चे कौन सा आ जाएगा? कॉस्ट ऑफ मशीन भी, स्क्रैप वैल्यू भी है आपके पास, और इफेक्टिव वर्किंग लाइफ भी है। आपका डिप्रिसिएशन आ जाएगा। और चूंकि वर्किंग लाइफ बच्चे आवर्स में गिवन है, डिप्रिसिएशन को कौन सा खर्चा मानते हुए चलेंगे आप? वेरिएबल खर्चा मानते हुए चलेंगे, ठीक है ना। तो वेरिएबल खर्चे के अंदर पहली चीज आप क्या लिखेंगे? डिप्रिसिएशन। और डिप्रिसिएशन कैसे आएगा बोलोगे भाई देखो उन्नीस हज़ार दो सौ का मशीन था, बारह सौ रुपये का स्क्रैप है, और ये कितना आ जाएगा? वर्किंग लाइफ आपको पूरे पूरी लाइफ के दस हज़ार घंटे चलेगी मशीन, ठीक है ना। तो इसका मतलब एक घंटे का डिप्रिसिएशन आ जाएगा आपके पास, और कितना आएगा? एक रुपये अस्सी पैसे। लिख लिया सबने? यस सर लिख लिया है, शाबाश मेरे जवानों, वेरी गुड। आगे देखो क्या है, आगे कहता रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस। अब सोच के बताओ रिपेयर एंड मेंटेनेंस का खर्चा कब होता है? सर जब मशीन चलती है। इसका मतलब मशीन के चलने पर कोई खर्चा होता है, हम उसे कहते हैं वेरिएबल खर्चा, ठीक है ना। सिंपल क्या करेंगे, अब एक महीने का खर्चा है डेढ़ सौ रुपया और एक महीने के घंटे कितने हैं एक सौ छियासठ। अब सिंपल डिवाइड कर देंगे repairs and maintenance charges, repairs and maintenance डेढ़ सौ रुपये खर्चा है कितने घंटों पर? एक सौ छियासठ आवर्स पर। तो हमने कितना निकाला था बच्चे? पचानवे पैसा, ठीक है ना। आगे देखिए पचानवे के नब्बे था, कितना था? एक सौ पचास डिवाइडेड बाय एक सौ छियासठ, ये आ जाएगा हमारे पास नब्बे पैसा, तो नब्बे पैसा। आगे देखिए क्या है, स्टैंडिंग चार्जेस। स्टैंडिंग चार्जेस मतलब फिक्स्ड खर्चे, आपको एज it is given है बच्चे, एक महीने का टोटल फिक्स्ड खर्चा गिवन है आपको, कितना गिवन है? पचास रुपया, और आपको घंटे भी गिवन है, एक महीने में कितने घंटे हैं? एक सौ छियासठ आवर्स। तो कितना आ जाएगा आपके पास स्टैंडिंग ओवरहेड्स, तो पचास रुपया खर्चा हुआ है एक सौ छियासठ घंटों के ऊपर, तो एक घंटे का पचास डिवाइडेड बाय एक सौ छियासठ, ये आ जाएगा थर्टी पैसा।
नेक्स्ट देखिए आगे का गिवन है आपको, रनिंग टाइम पर मंथ भी हो गई, इफेक्टिव वर्किंग लाइफ भी हो गया, पावर का रह गया। पावर का खर्चा कितने, पांच यूनिट्स उन्नीस पैसा। अब चूंकि पावर का खर्चा कब यूज होता है, जब एक्चुअली मशीन चलती है, तो वो कौन सा खर्चा मानेंगे आप, वेरिएबल खर्चा। सीधी सी बात है, मशीन के चलने पर जो खर्चा हो रहा है वेरिएबल, और मशीन अगर चल भी नहीं रही है फिर भी खर्चा हो रहा है, तब कौन कौन सा खर्चा मानेंगे आप बच्चे, फिक्स्ड खर्चा। और पावर का खर्चा कितना है मेरे प्यारे बच्चों, पावर का खर्चा है आपके पास पांच यूनिट्स का खर्चा है, पांच यूनिट्स खर्च होती है एक घंटे के अंदर, और एक यूनिट का खर्चा है उन्नीस पैसा। तो एक घंटे के अंदर पांच यूनिट्स खर्च होती हैं और उन्नीस पैसा आपके पास रेट है, तो ये कितना आ जाएगा, पचानवे पैसा आपके पास पावर का खर्चा आ जाएगा। तो इससे आसान क्या होगा बताओ, सारे खर्चों को ऐड करना है, एक घंटे का खर्चा आ जाएगा। Machine hour rate, यही तो छोटा सा कंसेप्ट था। The most important question है, ठीक है ना, most important topic, most important questions. और फिर भी बच्चे कहते हैं हमें समझ नहीं आता। बताओ इसमें ना समझ आने वाला कुछ तो है ही नहीं, है ना। यस सर, आप बिल्कुल ठीक बोल रहे हो, हाँ मुझे पता है। बस आप क्या ऐड कर दीजिएगा बच्चे, इसमें क्या आ जाएगा, टोटल कर दो, टोटल कितना आ जाएगा हमारे प्यारे बच्चे बताएंगे। टोटल सर थर्टी पैसा प्लस एक रुपये अस्सी पैसा प्लस नब्बे पैसा प्लस पचानवे पैसा, ये आ जाएगा तीन रुपये पचानवे पैसे, तीन रुपये पचानवे पैसे। जानते हो इसको हम क्या बोलते हैं प्यार से सर, क्या इसको हम बोलते हैं Machine hour rate. Machine का एक घंटे का रेट क्या है जब वो चलती है। और इसको और प्यार से जानते हो क्या बोलते हैं सर, क्या, ordinary, ordinary machine hour rate, ordinary machine hour rate. Sir ordinary, क्या कोई और भी Machine Hour Rate होता है? हाँ जी बच्चे बिल्कुल होता है, एक और भी Machine Hour Rate होता है। सर वो कौन सा? अब लॉजिकली मुझे ये सोच के बताओ, मशीन जब चलती होगी, मशीन जब चलती होगी, ये तो उसके मशीन के चलने पर खर्चे हो गए, ठीक है ना, जो वेरिएबल भी हैं और फिक्स्ड भी हैं, ये तो आपके सामने है ही। लेकिन लॉजिकली मुझे ये भी बताओ, क्या ऐसा हो सकता है ना कभी कि मशीन को चलाने के लिए कभी एक ऑपरेटर भी लगा हो उसके ऊपर, हेल्पर भी लगा हो, अटेंडेंट भी लगा हो, जान पा रहे हो? तो कोई मशीन्स ऐसी होती होंगी ना कि उनके बिना कोई चलती ही नहीं होंगी वो मशीन्स। तो Machine Hour Rate के अंदर आपने उस ऑपरेटर का, उस हेल्पर का, उस अटेंडेंट का भी खर्चा ऐड करना है आवरली बेसिस पर। अगर आप उसे भी ऐड करके खर्चे को ऑर्डिनरी के अंदर ही ऐड कर देंगे, उसे आप बोलते हैं कॉम्प्रिहेंसिव Machine Hour Rate. क्या बोलते हैं? Comprehensive machine hour rate. तो अगर इसी के अंदर अगर मैं ऐड कर देता बच्चे, कौन सा खर्चा, ऑपरेटर वेजेस, Operator wages per machine hour, yes obvious per machine hour. अगर हम वो भी ऐड कर देते, हमारे पास जो Machine Hour Rate उस वक्त आता वो क्या आता बच्चे, वो आता कॉम्प्रिहेंसिव। एग्जाम में ना बड़े ध्यान से पढ़ा कीजिए कौन सा Machine Hour Rate बोला है उन्होंने, ठीक है ना। कई बारी कॉम्प्रिहेंसिव शब्द स्पेसिफिकली लिखा होता है तो आप उस केस में ऑर्डिनरी तक मत छोड़ाना, आपने प्लीज कॉम्प्रिहेंसिव निकाल के आना है। जल्दी से बताओ यहां तक कोई डाउट है तो हम सॉल्व कर सकते हैं उसे, प्लीज अगर कोई डाउट है तो बता सकते हैं। नहीं सर कोई डाउट नहीं है सर, आप आगे चल सकते हैं सर, वेरी गुड। तो ये था बच्चे क्वेश्चन नंबर सेवन, तो हमारा हो गया है। आगे देखें और प्यारा क्वेश्चन देखते हैं और चलते हैं, समझते हैं Machine Hour Rate के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग बातें। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर एट देखें please. From the following information relating to the machine Shylock, machine का नाम है Shylock, installed in a factory, work out the machine rate. तो भाई Machine Hour Rate यहां भी निकालना है और Machine Hour Rate निकलेगा कैसे देखते हैं। परचेज प्राइस आपको गिवन है, कहता है स्क्रैप वैल्यू जीरो है, मैंने कहा ठीक है भाई, तो परचेज प्राइस नाइन्टी थाउजेंड है। इंस्टॉलेशन और इंसिडेंटल चार्जेस आपको दे रखे हैं कितने, टेन थाउजेंड रुपीज के इंसिडेंटल और इंस्टॉलेशन चार्जेस। सर अब इसका क्या होगा, बच्चे बड़े ध्यान से सुनना। जब तक कोई मशीन जब तक कोई मशीन इंस्टॉल नहीं हो जाती उसके ऊपर किया गया हर एक खर्चा उसकी कैपिटल कॉस्ट के अंदर जुड़ जाता है। तो अगर मैं आपसे इस स्टेज पर बोलूं कि बताना मशीन की कैपिटल कॉस्ट कितनी हो गई है, तो आप मुझे क्या प्यारा सा जवाब देंगे, सर वो एक लाख रुपए हो गई है। शाबाश मेरे जवानों, यस। आगे दे रखा है लाइफ ऑफ the machine. अब लाइफ कितनी दे रखी है बच्चे, दस साल मशीन का लाइफ दे रखा है और बता रखा है कि एक साल के अंदर एक साल के अंदर मशीन कितने वर्किंग आवर काम करती है, टू थाउजेंड वर्किंग आवर्स काम करती है। तो जल्दी से बताओ मशीन का लाइफ, मशीन का जो लाइफ है वो ईयर्स में गिवन है या आवर्स में गिवन है, प्लीज बोलो। सर वो गिवन है ईयर्स में। तो जब भी मशीन का लाइफ आपका साल में गिवन होता है, ईयर्स में गिवन होता है, तब आप उसको क्या मानते हैं बच्चे, फिक्स्ड ओवरहेड्स मानते हुए चलते हैं। जैसे हमारे पास पिछले क्वेश्चन में जो मशीन का वर्किंग लाइफ था वो किस में गिवन था बच्चे, पूरी लाइफ के मशीन के घंटे गिवन थे, आवर्स में गिवन था। यहां हमने डिप्रिसिएशन को as a variable overhead treat किया था। लेकिन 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 मेरे प्यारे बच्चों, यहां पर जो हमारे पास लाइफ ऑफ मशीन है वो ईयर्स में गिवन है, इसीलिए जो डिप्रिसिएशन हम निकालेंगे उसको हम क्या ट्रीट करके चलेंगे, फिक्स्ड खर्चा। आगे देखिए क्या गिवन है, रिपेयरिंग चार्जेस कितने हैं बच्चे, कहता है जितना भी डिप्रिसिएशन आएगा उसका फिफ्टी परसेंट आपके रिपेयरिंग चार्जेस होंगे। मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं है। मशीन ने कंज्यूम किया है कितने यूनिट्स, कहता है मशीन कंज्यूम करती है ten units of electric power एक घंटे में, और एक यूनिट का रेट कितना है दस पैसा। तो ये एक घंटे का कितना आ जाएगा, दस यूनिट इंटू दस पैसा, एक रुपया आ जाएगा। आगे कहते हैं ऑयल एक्सपेंसेस कितने हैं, ऑयल एक्सपेंसेस, ऑयलिंग पर खर्चा होता है। अब बच्चे जो ऑयल एक्सपेंसेस है या कंज्यूमेबल स्टोर्स के खर्चे हैं, ये दोनों ही खर्चे बच्चे कौन से माने जाते हैं, फिक्स्ड खर्चे माने जाते हैं, ठीक है ना। यानी कि मशीन चले ना चले ऑयलिंग का खर्चा तो जाएगा ही जाएगा, ऑयलिंग तो होती ही है मशीन्स में, ठीक है ना। इसी तरह बच्चे कंज्यूमेबल स्टोर्स, कंज्यूमेबल स्टोर्स मतलब मशीन मशीन जब नहीं भी काम कर रही होती ना तो उसके ऊपर फिर भी कुछ मटेरियल कंज्यूम होता चला जाता है, ठीक है ना। तो टेस्ट वगैरह करके देखते हैं, स्टार्टिंग में कुछ करके देखते हैं, तो इसलिए इस कंज्यूमेबल स्टोर्स को भी, ऑयलिंग के खर्चे को भी आपने क्या मानना है, आप मानते हुए चलेंगे एज अ फिक्स्ड खर्चा। निखिल गेमिंग कहते हैं हाय हाय निखिल गेमिंग, क्या हाल चाल बच्चे, ठीक है सर। नेक्स्ट बोला गया कि भाई इस मशीन के ऊपर एक ऑपरेटर भी काम कर रहा है और operator are engaged on the machine, और उसको तनख्वाह कितनी दी जा रही है, चार रुपए एक दिन का, और एक दिन में कितने घंटे हैं, आठ घंटे। और यहाँ भी बच्चे सेम ऑयलिंग का खर्चा दो रुपये पर दिन था और कंज्यूमेबल स्टोर्स का भी खर्चा दस रुपये पर दिन था, और सभी के घंटे एक दिन के कितने निर्धारित हैं, आठ घंटे निर्धारित हैं, ठीक है सर। यहाँ भी और एक दिन में आठ घंटे निर्धारित हैं, ठीक है निखिल गेमिंग। तो करते हैं बच्चे, आइए क्वेश्चन करें, हेडिंग बनाएं, calculation of machine hour rate. Yes, कौन सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइन के एट था मेरे ख्याल से, क्वेश्चन नंबर एट, यस। तो वही बच्चे सबसे पहले हम क्या बनाएंगे, सबसे पहले हमारा फिक्स्ड खर्चा, या हम स्टैंडिंग खर्चा भी उसे बोलते हैं, फिक्स्ड या स्टैंडिंग ओवरहेड्स। दूसरा कौन सा बच्चे, वेरिएबल ओवरहेड्स। देखिए प्लीज, सबसे पहले तो डिप्रिसिएशन आप निकाल सकते हैं। डिप्रिसिएशन में क्या दे रखा है, टोटल कैपिटल कॉस्ट मशीन का एक लाख रुपए और वर्किंग लाइफ भी आपको गिवन है, तो ये कितना आ जाएगा डिप्रिसिएशन।
डेप्रिसिएशन। तो भाई नाइन्टी थाउजेंड का मशीन था, दस हज़ार उसके ऊपर एक्स्ट्रा खर्चा कर दिया था, स्क्रैप वैल्यू है नहीं तो, और मशीन का लाइफ कितना है, दस साल मशीन का लाइफ है, ये आ जाएगा आपके पास प्रति साल डेप्रिसिएशन। लेकिन और मशीन के घंटे गिवन है आपको कितने, टू थाउजेंड आवर्स, तो ये कितना आ जाएगा आपके पास, एक lakh divided by twenty thousand hours, ये आ जाएगा पाँच रुपया। तो मशीन का डिप्रिसिएशन कितना आ जाएगा, पाँच रुपये पर घंटा। ठीक है सर, आगे देखिए डिप्रिसिएशन के बाद क्या दे रखा है आपको, डिप्रिसिएशन के बाद तो पहले तीन पॉइंट हो गए। रिपेयरिंग का खर्चा, रिपेयरिंग नॉर्मली कब होती है बच्चे, जब मशीन एक्चुअली चलती है, तो रिपेयरिंग का खर्चा variable fifty percent of depreciation. तो नीचे हेडिंग बना लेते हैं आपके वेरिएबल खर्चों के बारे में, वेरिएबल ओवरहेड्स, वेरिएबल ओवरहेड्स। और वेरिएबल ओवरहेड्स में पहला ओवरहेड्स आपका कौन सा है बच्चे, रिपेयर। और रिपेयरिंग कितनी है, कहता है जितना डिप्रिसिएशन है उसका आधा रिपेयरिंग का खर्चा, और कितना आ जाएगा, ढाई रुपया रिपेयरिंग का खर्चा। नेक्स्ट बोला मशीन कंज्यूम इलेक्ट्रिक पावर, और इलेक्ट्रिक पावर खर्चा बच्चे वेरिएबल, पावर का खर्चा बोला गया टेन यूनिट्स कंज्यूम करती है पावर एक घंटे में, और एक घंटे का खर्चा कितना है, दस पैसा, और ये कितना आ जाएगा आपके पास, एक रुपया। नेक्स्ट आपको दे रखा है ऑयलिंग का खर्चा, और ऑयलिंग का खर्चा बच्चे कौन सा होता है आपका, ऑयलिंग का खर्चा होता है फिक्स्ड, और ऑयल का कितना खर्चा यूज हो रहा है, कहते ऑयल पे लग रहे हैं दो रुपये, दो रुपये आठ घंटों के, तो ये आ जाएगा दो रुपये लग रहे हैं कितने घंटों पर, एट आवर्स पर, तो दो बटा आठ, point two five, yes sir. और कंज्यूमेबल स्टोर्स भी था एक, कंज्यूमेबल स्टोर्स कितना है, कंज्यूमेबल स्टोर्स का खर्चा ये है बच्चे दस रुपया गिवन है, और कितना आ जाएगा, अब दस रुपया गिवन है आठ घंटों का, तो दस बटा आठ, एक रुपये पच्चीस पैसे कंज्यूमेबल स्टोर्स पे खर्चा, ठीक है ना। बस टोटल और तो कोई खर्चा है नहीं, एक ऑपरेटर का खर्चा है वो ऑर्डिनरी के बाद ऐड हो जाएगा, ठीक है ना, उसका तो क्या करना आपने अभी। तो पहले तो ऑर्डिनरी निकालिए, ऑर्डिनरी के बाद आप ऐड कर दीजिएगा, ठीक है। ये आ जाएगा ऑर्डिनरी Machine hour rate पांच रुपया पच्चीस पैसा, एक रुपये पच्चीस पैसा, ढाई, दस रुपये, पूरा पूरा कितना आ जाएगा, दस रुपये ऑर्डिनरी Machine Hour Rate. और इसमें ऐड हो जाएगा बच्चे आपका ऑपरेटर वेजेस, ऑपरेटर को जो तनख्वाह दे रहे हो वो एक घंटे का जोड़ दीजिएगा, और कितना दे रहे हो बच्चे ऑपरेटर को, चार रुपये दे रहे हो आठ घंटों के, तो चार रुपये दे रहे हो आठ घंटों के, ये आ जाएगा पचास पैसा, टोटल दस रुपये पचास पैसे। और इसे आप क्या बोलोगे, comprehensive, comprehensive machine hour rate. बस ये तो था, ये निकालना होता है और दस रुपये पचास पैसे आपका आंसर। तो ये बच्चे छोटे छोटे क्वेश्चन थे। मेन दिक्कत कहाँ पे आती है बच्चों को, क्वेश्चन रीडिंग में, ठीक है ना। क्वेश्चन कहते हैं एक चीज़ तो पता नहीं चलती उन्हें, सर वेरिएबल खर्चा कौन सा है और फिक्स्ड खर्चा कौन सा है, ठीक है ना। एक आपने इन बातों का ध्यान देना है। दूसरा बेसिक आपने इन इस बात का ध्यान देना है कि एक घंटे का खर्चा निकालना है। एक घंटे में कैसे होगा, खर्चे जो खर्चे होगा डिवाइड बाय उतने ही घंटे से आपने डिवाइड कर देना है। जैसे अगर महीने का खर्चा होगा तो महीनों के घंटे से डिवाइड करना है, साल का खर्चा होगा तो साल के घंटों से आपने डिवाइड कर देना है, ठीक है ना। बस इतना सा काम है। आगे देखिए बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए प्लीज, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो सर क्या क्वेश्चन है, देखिए मेरे साथ साथ। कहते हैं एक मशीन है, परचेज की फर्स्ट ऑफ जनवरी दो हज़ार उन्नीस को कितने रुपए की, पांच लाख रुपए की एक नई मशीन परचेज करी है। कहता है total cost of all machinery inclusive of the new machinery was rupees seventy five lakh. तो अभी तक क्या क्या बात करी है पहले तो वो सुन लीजिए। भैया इन्होंने खरीदी है एक मशीन, और मान लीजिए ये आपकी क्या है, फैक्ट्री, और इस फैक्ट्री के अंदर हुआ क्या है, मान लो ये सारी जगह पे एक इन्होंने नई मशीन खरीद ली, और उस नई मशीन का कॉस्टिंग कितना है, कहते हैं इस नई मशीन जो अभी खरीदी है इसका कॉस्टिंग है पांच लाख रुपए, ठीक है ना, पांच लाख। और कहते हैं जो टोटल मशीन्स है ना, यहाँ पर सारी जो टोटल मशीन ये रखी मशीन, ठीक है ना, ये आपकी न्यू मशीन, इसका कॉस्टिंग है पांच लाख। कहते हैं यहाँ पे बाकी भी मशीन्स पड़ी हैं, मैंने कहा ठीक है। कहते इन सारी मशीन्स को मिला के, इन सारी पूरी फैक्ट्री को मिला के इनके पास टोटल सेवेंटी फाइव लाख की मशीनरी हो गई है। इसका मतलब तो ये हुआ, हर्ष गुप्ता कहते हैं good evening, good evening Harsh Gupta.
इसका मतलब तो ये हुआ बाकी अंदर वाली जो मशीनरीज होंगी उनकी वैल्यू कितनी होगी सर, उसकी होगी सेवेंटी लाख रुपीज, ठीक है ना, सेवेंटी लाख भाई। ठीक है, यहां तक तो क्वेश्चन कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखो क्वेश्चन क्या कहता, कहते हैं एक्सपेक्टेड लाइफ मशीन का कितना है दस साल, स्क्रैप वैल्यू भी आपको दे रखी है at the end of ten year पांच हजार रुपए, कोई दिक्कत नहीं है। Repair and maintenance of the machine during the year, तो रिपेयरिंग का खर्चा कितना गिवन है बच्चे, एक साल का खर्चा गिवन है दो हजार रुपए। Expected number of working hours of the machine per year, तो एक साल का आपको खर्चा भी दे रखा है, वर्किंग आवर्स भी दे रखे हैं, और कितने वर्किंग आवर्स दे रखे हैं आपको, four thousand working hours. Insurance premium annually for all the machine, बच्चे सभी मशीन को मिला के खर्चा दे रखा है आपको, साल का खर्चा है कितना दे रखा है फोर्टी फाइव हंड्रेड, ओके। लेकिन ध्यान देना अभी तो मुझे पता नहीं है मशीन रेट कौन सा निकालना है, नई मशीन का निकालना है या सभी मशीन्स का निकालना है, ये देखना है अभी। इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन दे रखी है आपको मशीन की पर आवर, तो एक घंटे का बच्चे आपको इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन दे रखा है कि पच्चीस यूनिट्स यूज होती हैं और एक यूनिट का खर्चा कितने, सेवेंटी फाइव पैसा। एरिया, इधर देखो जी और एच पॉइंट बड़े ध्यान से देखना, एक पॉइंट जी एक पॉइंट एच क्या कहता है, बोला कि जो एरिया है आपका, area occupied by the machine, by the machine कितना है सौ square feet, by other machines कितना है पंद्रह सौ स्क्वायर फीट। इसका मतलब इनके पास जो टोटल एरिया रहा होगा ना वो कितना ऑक्यूपाई सभी मशीन्स के द्वारा किया है इन्होंने, sixteen hundred square feet. Please बड़े ध्यान से देखो, ये जो नई मशीन होगी इसने कितना एरिया ऑक्यूपाई कर रखा है बच्चे, हंड्रेड स्क्वायर फीट इसने ऑक्यूपाई कर रखे हैं, किसने, नई मशीन ने जो अभी खरीदी है। That means बाकी मशीन ने कितना कर रखा है यहां पर, बाकी मशीन ने कर रखा है फिफ्टीन हंड्रेड स्क्वायर फीट। अगर कोई पूछे कि टोटल सभी मशीन्स को मिला के कितना जगह है तो आप क्या बोलेंगे, सिक्सटीन हंड्रेड स्क्वायर फीट पूरी जगह है भाई। ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत है नहीं। हर्ष गुप्ता कहता है सर ये जो क्वेश्चन आप करवा रहे हो ये कौन से ईयर में आया था, एनी रेफरेंस? बच्चे अभी तो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का सेशन नहीं चल रहा, ये मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का तैयारी अभी नहीं करवा रहा हूं। अभी तो मैं आपको सिंपल बेसिक कंसेप्ट समझा रहा हूं किसका, मशीना रेट का, ठीक है ना, बेसिक कंसेप्ट समझा रहा हूं मशीना रेट का। इसके बाद आपको बताऊंगा जो हमारा नेक्स्ट सेशन आएगा मशीना रेट से रिलेटेड, वहां पे मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की डिस्कशन सिखाऊंगा। जितने भी हमारे बच्चे यहाँ पर स्पेशल क्लासेस आपके सामने मैं दरमियान पेश हो रहा हूँ, पहले आपको कंसेप्ट करवाता हूँ, उसके बाद उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लेके आता हूँ, ठीक है ना, ताकि आपको ज्यादा दिक्कत ना आए क्वेश्चंस को समझने में। ठीक है सर, आगे चलिए। आगे देखो क्या बोला गया, देखिए प्लीज बड़े ध्यान से, रेंट पर मंथ दे रखा है आपको, रेंट पर मंथ, तो एक महीने का रेंट का खर्चा दे रखा है, लेकिन रेंट का खर्चा बच्चे पूरे डिपार्टमेंट का दे रखा है। लेकिन मुझे अभी तक पता नहीं है एक्चुअली रेंट का खर्चा माने मशीन के ऊपर भी जाएगा, अपोर्शन होगा, लेकिन कौन सी मशीन का Machine Hour Rate निकालना है अभी तक ये पता नहीं है। नई मशीन का निकालना है या सभी मशीन का इन टोटलिटी निकालना है, वो देख लेते हैं। यहां पर लिखा है Machine Hour Rate निकालना है न्यू मशीन का। इसका मतलब जरा लॉजिकली सोचो, जो रेंट का खर्चा आपको दे रखा है पूरे डिपार्टमेंट का खर्चा है, वो पूरे डिपार्टमेंट का खर्चा है। अब जो पूरे डिपार्टमेंट का खर्चा है, मुझे रेंट पूरे डिपार्टमेंट से लेना देना थोड़ी है, मुझे तो अपनी इस मशीन पे कितना रेंट का खर्चा अपोर्शन होगा वो देखना है, वो एलोकेट करना है, ठीक है ना। आगे देखो, बोला कि लाइटिंग चार्जेस कितने दे रखे हैं for twenty points for the whole department. अब यहां पे पता क्या है, पूरे डिपार्टमेंट में ना, पूरे डिपार्टमेंट में यहां पर बीस लाइटिंग पॉइंट्स लगे हुए हैं, लेकिन लेकिन उन बीस में से तीन लाइटिंग पॉइंट्स इस नई मशीन को एलोकेट हैं। वैसे पूरे डिपार्टमेंट में ट्वेंटी हैं, पूरे डिपार्टमेंट में ट्वेंटी हैं, लेकिन इस मशीन पर कितने एलोकेट हो रखे हैं, सिर्फ तीन लाइटिंग पॉइंट्स। तो जब मैं Machine Hour Rate निकालूंगा इस बात का ध्यान रखूंगा कि लाइटिंग पॉइंट्स यहां पर टोटल पूरे पूरे डिपार्टमेंट का लाइटिंग का खर्चा दे रखा है कितना, एक सौ बीस रुपये पर मंथ, एक सौ बीस रुपये पर मंथ। मैं लाइटिंग का खर्चा बाय पोर्शन करूंगा, एक बात का ध्यान रखूंगा कि जो एक सौ बीस रुपये महीना बीस पॉइंट्स का खर्चा है, बीस लाइटिंग पॉइंट्स का, मैं सिर्फ कितने लाइटिंग पॉइंट का खर्चा अपने डिपार्टमेंट इस मशीन में एलोकेट कर सकूं, सिर्फ तीन लाइट पॉइंट्स का खर्चा एलोकेट कर सकूं। क्वेश्चन होगा कैसे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहीं बने रहना हमारे साथ, ठीक है ना। हर्ष गुप्ता, निखिल गेमिंग, अगर कोई डाउट है तो प्लीज पूछिए बच्चे, नहीं तो हम आगे चलते हैं। जल्दी से बताएं, important, the most important question है, काफी कुछ यहाँ आपको नया नया सीखने को मिलेगा। मैं आपका तीस सेकंड इंतजार कर रहा हूं, अगर आपको कोई डाउट है तो प्लीज बच्चे पूछ सकते हैं। प्यारा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। इसके अलावा बच्चों का आ, कल से मुझे फोन आ रहे हैं, बच्चे बच्चे कहते हैं सर ये जो Unacademy Plus है ये क्या मतलब है, Unacademy Plus का क्या मतलब है? तो मैं इसके बारे में थोड़ी चर्चा दे दूं बच्चे आपको। यूट्यूब, ये जो हम यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं, ये तो आपके बच्चे, ये तो मैं टाइम टू टाइम आपके लिए स्पेशल क्लासेस लेकर आता ही रहूंगा, छोटे छोटे टॉपिक्स का जो इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के नाम पर, आ, कुछ कंसेप्ट समझना है उसके नाम पर, ये तो मैं लेके आते ही रहूंगा। लेकिन इसके अलावा अगर आप ज़्यादा जानकारी चाहते हैं बच्चे Unacademy Plus के बारे में, मुझे कल से फ़ोन आ रहे हैं तो मैं प्लीज़ उसके बारे में थोड़ा आपको भी बता देता हूँ Unacademy Plus क्या है। Unacademy Plus बच्चे एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप पूरे स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज हमारे से सीख सकते हैं, पूरे स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज का भरपूर फायदा आप उठा सकते हैं। आपको मैं तो Unacademy Plus पे पढ़ाऊंगा ही, लेकिन जितने भी इंडिया के तमाम एडुकेटर्स हैं बच्चे वो भी आपको पढ़ाएंगे, ठीक है ना, पूरे इंडिया के। जी हाँ, हर्ष गुप्ता कहता है सर मैंने सुबह सुना था।
आपके साथ और भी हैं, मैं उनको भी बता रहा हूँ हर्ष गुप्ता। ठीक है सर। तो सर ये बताओ Unacademy Plus में, Unacademy Plus में जुड़ने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? पहले ये सुन लीजिए, पूरे जो Unacademy Plus है ना बच्चे, उसको आप परचेज कर सकते हैं कैसे? एक Subscription परचेज के ऊपर, एक Subscription परचेज के ऊपर आप C A foundation, C A intermediate, C A final, जो भी क्लासेस है विद इन टाइम लिमिट आप सारी सुन सकते हैं। Sir with in time limit, जी हाँ। अगर आप एक महीने का परचेज करना चाहते हैं, तीन महीने का, छः महीने का, एक साल का, दो साल का, वो आपकी चॉइस है। लेकिन जब का जितना भी टाइम फ्रेम का आप SUBSCRIBE करेंगे बच्चे, Subscription लेंगे, उस टाइम फ्रेम के अंदर जिस मर्जी एडुकेटर की जितने मर्जी कोर्सेज आ रहे हो, सारी क्लासेज आ रही हो, सारी सुन सकते हो। सर कोई हिडन चार्जेस में? कोई हिडन चार्जेस नहीं है। Live test series, live quizzes, live classes, live doubt session, structured courses, जितने एडुकेटर्स हैं इन तमाम एडुकेटर्स की हर एक चीज मिलेगी आपको। और जानते हो कितना रीजनेबल प्राइस पे सर? कितनी? वैसे तो वैसे छः महीने का प्राइस कितना है? चौदह हजार रुपया। लेकिन अगर आपको मैं कहूं कि एक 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 सेकंड एक सेकंड अगर आपको मैं कहूं कि छः महीने के प्लान के रेट के अंदर मैं आपको साल का Subscription दिला सकता हूं तो कैसा रहेगा सर? ये तो बड़ी मजेदार बात है। हाँ, तो आपको सिर्फ क्या करना है, जब आप पेमेंट करेंगे किसी प्लस Subscription का, वहां पर आपको कोड डालना है। कोड कौन सा? CommerceMantra. कोड मत भूलना। यहाँ आपको बच्चे इंस्टेंट टेन परसेंट DISCOUNT तो मिलेगा ही, लेकिन अगर आप एडिशनल टेन परसेंट DISCOUNT चाहते हैं, पेमेंट का स्क्रीनशॉट मुझे इस नंबर पर सेंड कर दीजिएगा, मैं आपको तुरंत एक्स्ट्रा पेटीएम कर दूंगा टेन परसेंट DISCOUNT. तो जो एक साल की फीस सत्रह हज़ार पाँच सौ आपको पड़ती है, वो एक साल की फीस आपको इफेक्टिवली कितने की पड़ेगी? चौदह हज़ार की। और यहाँ पर लिखा हुआ है बच्चे देखो, यहाँ पर छः महीने के चौदह हज़ार लिखे हैं, मैं आपको एक साल का प्लान दे रहा हूँ चौदह हज़ार में। तो एक साल का इफेक्टिवली रेट कितने का पड़ेगा बच्चे? One one six seven. ये आप दो साल के कोर्स के साथ भी कर सकते हैं, चौबीस महीने के कोर्स के साथ भी कर सकते हैं। बस इतना सा जानकारी आपको देना था। और अवेल कैसे करना है बच्चे, इसे अवेल कैसे करना है, आपको सिंपल Unacademy की वेबसाइट पर जाना है। यहाँ पे आपको प्लस पे क्लिक करना है। जैसे प्लस पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा और ये आपको बताएगा कि आपने किसका तैयारी, गोल क्या है आपका। आपने CA Exams पे क्लिक करना है। कुछ इस तरह का पेज खुलेगा जहां पे आपको आने वाले जितने भी अपकमिंग कोर्सेज हैं उसकी रेफरेंस होगी, जो भी लाइव कोर्सेज चल रहे हैं उसकी रेफरेंस होगी। और सबसे नीचे, इस पेज के सबसे नीचे गेट Subscription का ऑप्शन आएगा, गेट Subscription का, उस पर गेट Subscription पे क्लिक करेंगे। बस आगे की कहानी मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। कोड डालना है और कोड के बाद व्हाट्सएप स्क्रीनशॉट, व्हाट्सएप और तुरंत हाथों हाथ पेटीएम, ठीक है ना।
तो हर्ष गुप्ता को तो पता थी ऑलरेडी बात, मेरा अटेम्प्ट नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी में है, तो सर मेरा कोर्स पेपर थ्री का कौन से महीने तक कंप्लीट हो जाएगा ट्वेंटी ट्वेंटी में? And also speak on toppers copy which I have sent on WhatsApp. Harsh Gupta, मैं तो जो आपने मुझे कॉपी सेंड करी वो तो मैं आपसे डिस्कशन करूंगा, उसकी फ़ोन पे कर लीजिएगा मुझसे डिस्कशन। मेन चीज़ बच्चे कहते हैं सर कब तक हमारा कंप्लीट हो जाएगा ये बताइए। बच्चे Cost Accounting का जो हमारा सिलेबस है जो ऑलरेडी चल रहा है वो एक बैच तो मेरा ऑलरेडी रनिंग पे है, ठीक है ना। वो कब से स्टार्ट हुआ था? वो स्टार्ट हो गया था आपका नवंबर ट्वेंटी से, नवंबर ट्वेंटी से लेकर नवंबर ट्वेंटी दो हज़ार उन्नीस से लेकर वो बैच कहाँ तक चलेगा आपका? वो चलेगा मार्च तक, ठीक है ना, मार्च तक आपका कंप्लीट हो जाएगा। एक तो ये चीज़, प्लस दूसरी ये तो बच्चे यहाँ पर मैं पूरा आपको सिलेबस करवा रहा हूँ, लेकिन सिलेबस के साथ साथ एक और सेशन, एक और मेरा कोर्स लॉन्च हो जाएगा जनवरी में, वो होगा बच्चे प्रैक्टिस सेशन। प्रैक्टिस सेशन में आपको क्या करवाया जाएगा, जितने भी रिवीजन टेस्ट पेपर्स होंगे जो आई सी ए आई ने टाइम टू टाइम हर छः महीने बाद लॉन्च करता है, वो आई सी ए आई के आई सी ए आई के जितने भी आर टी पीज होंगे, प्लस जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होंगे वो, प्लस जितने भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस होंगे वो सारे कहाँ पर डील किए जाएंगे इस प्रैक्टिस सेशन में। तो ये मस्ट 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 है ये कोर्स को देखना, ठीक है ना। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सारे यहाँ पर डिस्कस किए जाएंगे, ठीक है ना। हर्ष गुप्ता मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो इसका जो टाइम लिमिट रहता है बच्चे वो भी लगभग आपके चार महीने तक का ही रहता है, ठीक है ना। चार महीने पूरा प्रैक्टिस करवाया जाता है। तो जनवरी से लेकर जनवरी से लेकर अप्रैल तक लगभग, अभी कोर्स लॉन्च नहीं हुआ है, तीन चार दिन में लॉन्च हो जाएगा वाला कोर्स, ठीक है ना। एम टी बच्चे हर एक चीज जितनी भी इंपॉर्टेंट बातें सारी यहाँ पर इस सेशन में आ जाएंगे, ठीक है ना, प्रैक्टिस सेशन में। तो उसकी चिंता मत कीजिए, जितने भी बहुत सारे क्वेश्चंस एक ही चैप्टर के ना जाने कितने क्वेश्चन, सारे तरह के एग्जामिनेशन क्वेश्चंस यहाँ पर डिस्कस किए जाएंगे आपसे, ठीक है ना, ए टू जेड। कैसा भी क्वेश्चन आया हो, नाइनटीन एटीज़ में आया हो, नाइन्टीज़ में आया हो, टू थाउजेंड्स में आया हो, ठीक है ना, हर एक क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस किया जाएगा, उसके लिए निश्चिंत हो जाइए। तो पूरी दिल से तैयारी करूंगा भाई, मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है Cost Accounting, एक एक चीज निचोड़ दूंगा Cost Accounting को तो, ठीक है ना। तो मैं आपको वही बता रहा था बच्चे, रिकमेंडेड आपके काम के लिए तो छः महीने का ये, वैसे तो छः महीने में आपका चूंकि सारा सिलेबस हो जाएगा, लेकिन छः महीने की प्राइस के अंदर आपको अगर एक साल का मैं ऑफर कर रहा हूँ तो बात मानिएगा एक साल का Subscription ले लीजिएगा, ठीक है ना, एक साल का, क्योंकि ये ऐसा थोड़ी है ग्रुप वन ही देना है, ग्रुप टू भी तो आएगा। तो यहाँ पे ग्रुप टू की भी जितने भी एडुकेटर्स हैं ग्रुप टू का भी तैयारी आपको करवा दें करवा देंगे साथ ही, ठीक है ना। हर्ष गुप्ता, अगर और कोई डाउट हो तो प्लीज बताएं बच्चे। ऋतिक जल्दी से बताएं अगर और कोई मन में सवाल है आपके।
बस तीस सेकेंड इंतजार कर रहा हूँ, अगर किसी की भी और कोई सवाल है तो प्लीज़ यहाँ पर अभी पूछ लीजिए, नहीं तो मैं आगे टॉपिक कंटिन्यू करवाऊँ। यस, ये आप ऑफर वैलिड है बच्चे, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा टेन परसेंट की, एक्स्ट्रा टेन परसेंट की ऑफर कब तक वैलिड है? इकतीस दिसंबर तक, इकतीस दिसंबर तक ऑफर वैलिड है। वेरी गुड ऋतिक कहते कोई डाउट नहीं है सर, आप आगे चल सकते हैं, पढ़ा सकते हैं, अपनी बातें वहां पर कंटिन्यू कर सकते हैं। देखिए प्लीज, तो यस हम ये वाला क्वेश्चन कर रहे थे, जी हाँ, क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए प्लीज। तो ये क्वेश्चन है the most important question, इसको कैसे करना है, क्या लॉजिक लगाना है वो देखते हैं, प्लीज देखिए। तो वही हेडिंग बनाए, competition of machine rate, question number nine. तो हमें पता है हमारे कुछ खर्चे फिक्स्ड रहते हैं बच्चे, फिक्स्ड, जिसको हम स्टैंडिंग ओवरहेड्स का नाम देते हैं, स्टैंडिंग ओवरहेड्स, और हमारे कुछ खर्चे वेरिएबल रहते हैं, वेरिएबल। तो सबसे पहला तो हम कौन सा करते हैं बच्चे, डिप्रिसिएशन, ठीक है ना। डिप्रिसिएशन कितना दे रखा है आपको, डिप्रिसिएशन है आ, मशीन कितने की थी, मशीन की वैल्यू थी पांच लाख रुपए, स्क्रैप वैल्यू है नहीं, स्क्रैप वैल्यू है नहीं, एक्सपेक्टेड लाइफ मशीन के किसमें गिवन है बच्चे, ईयर्स में। तो डेप्रिसिएशन को कौन सा खर्चा मानते चलेंगे आप, डिप्रिसिएशन को मानते हुए चलेंगे फिक्स्ड खर्चा, ठीक है ना। तो यहां मैं लिख देता हूं सबसे पहले डिप्रिसिएशन ऑफ मशीन। तो मशीन की कॉस्टिंग कितनी है, पांच लाख, चूंकि स्क्रैप वैल्यू उसकी है नहीं तो उसकी गिवन है जीरो स्क्रैप वैल्यू थी कि नहीं, नहीं गिवन है बच्चे, स्क्रैप वैल्यू पांच हजार गिवन है, very good, scrap value given है बच्चे पांच हजार। और लाइफ कितनी है मशीन की, लाइफ है दस साल, और एक साल का आपको वर्किंग आवर्स गिवन था यहाँ पे, expected number of working hours of the machine per year कितने घंटे हैं, चार हजार घंटे एक साल में, इसका मतलब multiplied by four thousand hours.
ये कितना आ जाएगा डिप्रिसिएशन बच्चे, ये आ जाएगा four lakh ninety five thousand divided by forty thousand hours, ये आ जाएगा twelve point three seven five. तो ये तो वही हो गया ना, एक घंटे का डिप्रिसिएशन कितना आ गया twelve point three seven five. कितना लॉजिकल है, यस सर। आगे इसके अलावा क्या बता रखा है आपको, ये तो होगी डिप्रिसिएशन की बात, ठीक है ना, जहां पे एक्सपेक्टेड लाइफ का सहायता ले लिया, पॉइंट बी का सहायता ले लिया हमने और पॉइंट डी का सहायता ले लिया। नेक्स्ट देखो रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस। अगर कोई पूछे सर रिपेयर्स का खर्चा कौन सा होता है, वेरिएबल होता है या फिक्स्ड होता है, बच्चे रिपेयर एंड मेंटेनेंस का खर्चा आपका वेरिएबल माना जाता है, क्योंकि जब मशीन चलती है तब हम मानते हैं रिपेयरिंग का खर्चा लेती है मशीन, ठीक है ना, इसलिए वेरिएबल खर्चा। और आपको बच्चे ड्यूरिंग the year एक साल का खर्चा गिवन है, डिवाइड किससे करोगे, एक साल के घंटों से। तो जो भी ईयर का खर्चा, मतलब अगर मंथ वाइज खर्चा गिवन है तो डिवाइड बाय मंथ के आवर्स, ईयर का खर्चा गिवन है तो डिवाइड बाय ईयर के आवर्स, ठीक है ना। तो यहाँ पर रिपेयर एंड मेंटेनेंस दो हज़ार और एक साल के आपको वर्किंग आवर्स गिवन है फोर थाउजेंड, तो ये कैसे हो जाएगा रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस कितना आ जाएगा रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस का, two thousand two thousand rupees two thousand divided by four thousand hours, पचास पैसा। आगे देखिए ये भी हो गया है। इंश्योरेंस प्रीमियम, अब देखो बच्चे इंश्योरेंस प्रीमियम साल का दे रखा है, एक तो ये चीज फॉर ऑल the machine. अब भाई सारी मशीन को मिला के कितना इंश्योरेंस प्रीमियम का खर्चा हमने पे किया है, फोर्टी फाइव हंड्रेड। लेकिन साहब मुझे इंश्योरेंस सारी मशीन का नहीं लेना, मैं तो मशीना रेट बच्चे न्यू मशीन का निकाल रहा हूं, तो अगर न्यू मशीन का मशीना रेट मुझे निकालना है, इंश्योरेंस का खर्चा मुझे इंश्योरेंस का खर्चा मुझे न्यू मशीन का ही चाहिए। और सोच के बताओ, अगर हम इंश्योरेंस करवाते हैं, मैंने आपको एक टॉपिक बहुत पहले यूट्यूब पर ही सी ए एस्पायर चैनल पे ही, इसी चैनल पे आपको मैंने कुछ बेसिस करवाए थे, बेसिस ऑफ अपोर्शनमेंट, खर्चों को किस तरह बांटा जाता है, उसके क्या बेसिस होते हैं। वहां पर हमने एक बात सीखी थी कि अगर इंश्योरेंस का खर्चा बढ़ता है तो किस पर बढ़ता है बच्चे, इंश्योरेंस का खर्चा अगर बांटना है तो इंश्योरेबल वैल्यू पर बढ़ता है। किस पर? Insurable value. पहला बेस क्या होता है, इंश्योरेबल वैल्यू। अगर ये ना गिवन हो तो आप क्या ले सकते हैं, असेट की वैल्यू। इसका मतलब जितना भी असेट का वैल्यू होगा उस पर इंश्योरेंस का खर्चा लगता है। लॉजिक लगाओ, जिस असेट का वैल्यू ज्यादा होगा उस पर इंश्योरेंस का खर्चा ज्यादा लगता है, और जिस असेट का वैल्यू कम होता है इंश्योरेंस का खर्चा भी कम लगता है। यहां पर हमें क्या बता रखा था कि असेट का वैल्यू, इधर देखो असेट का वैल्यू नई असेट का कितना है बच्चे, नई असेट का है पांच लाख रुपए और टोटल असेट का वैल्यू कितना है पचहत्तर लाख रुपए। आपको पहले ही लाइन में गिवन था पांच लाख रुपए की नई वैल्यू और सारी मशीन्स को मिला के, सारी machines inclusive of new machines को मिला के टोटल वैल्यू कितनी है पचहत्तर लाख। इसका मतलब मैं मान सकता हूं कि भाई अगर मुझे इंश्योरेंस का खर्चा बांटना हो, यहां पर इंश्योरेंस का खर्चा is fixed expenditure, अगर मुझे इंश्योरेंस का खर्चा बांटना हो तो मैं कैसे बांटूंगा? मैं बोलूंगा कि देखो भाई देखो भाई पैंतालीस सौ रुपये खर्चा हुआ है सारी मशीन्स पे, पैंतालीस सौ रुपये इंश्योरेंस का खर्चा हुआ है, इंश्योरेंस का खर्चा हुआ है पैंतालीस सौ सारी मशीन्स पे, यहां पर लिखा है इंश्योरेंस का खर्चा हुआ है फॉर ऑल the machines, ठीक है भाई। इसका मतलब ये हुआ होगा, इसका मतलब ये हुआ होगा पचहत्तर लाख रुपए की मशीन्स पर पैंतालीस सौ का खर्चा। तो अगर मैं पांच लाख की मशीन पे इंश्योरेंस का खर्चा एलोकेट करना चाहूं तो वो कितना होगा? तो ये आ जाएगा पैंतालीस सौ डिवाइडेड बाय पचहत्तर लाख मल्टीप्लाइड बाय पांच लाख। ये एक साल का, एक साल का, एक साल का, क्योंकि पैंतालीस सौ आपको क्या गिवन था बच्चे, एक साल का, तो एक साल का आपका इंश्योरेंस का खर्चा नई मशीन पर कितना आएगा, तीन सौ रुपया। कितना आएगा, तीन सौ रुपया। और नई मशीन चलती कितनी देर है बच्चे, एक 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 साल के अंदर चार हजार घंटे। कितना चलती है, फोर थाउजेंड आवर्स। अब सोच के बताओ, तीन हजार का घंटा, तीन हजार रुपये इंश्योरेंस का खर्चा आया, लेकिन वो एक साल का आया, और मशीन चलती कितनी देर है, चार हजार घंटे। तो एक घंटे का खर्चा कितना आ जाएगा, तीन हजार divided by four thousand hours, ये आ जाएगा बच्चे point zero seven five, point zero seven five. ये इंपॉर्टेंट था, अगर इसमें कोई डाउट है तो दोबारा रिपीट कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट, the most important, प्यारा पॉइंट था, ठीक है ना। तो इंश्योरेंस का पॉइंट प्यारा पॉइंट है, इसको आप ध्यान से रखेंगे, ठीक है ना, एग्जाम में गलत होने की संभावना रहती है। आगे देखिए, इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन पर आवर। तो बच्चे इलेक्ट्रिसिटी भी इलेक्ट्रिसिटी भी पावर का खर्चा दे रखा है आपको, कहते हैं पच्चीस यूनिट्स मशीन के चलाने पे लगते हैं एक घंटे के, और आपको एक घंटे का रेट गिवन है पचहत्तर पैसे, it is a variable खर्चा। तो इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन, इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन कितना आ जाएगा, इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन पे खर्चा सर पच्चीस यूनिट्स पचहत्तर पैसा रेट है, पच्चीस units at the rate of पचहत्तर पैसा पर यूनिट, तो पच्चीस मल्टीप्लाइड बाय पचहत्तर पैसा, ये आ जाएगा एटीन पॉइंट सेवन फाइव। आगे देखिए, तो एरिया दे रखा है, क्यों दे रखा है बताता हूं भाई। देखो रेंट दे रखा है आपको एक महीने का। अच्छा अब ये बताओ रेंट का खर्चा मुझे बांटना है, रेंट का खर्चा जल्दी से बताओ ऋतिक, हर्ष, निखिल गेमिंग, मुझे बताओ रेंट का खर्चा फिक्स्ड खर्चा होता है वेरिएबल खर्चा, जल्दी से बताओ। सर रेंट का खर्चा फिक्स्ड होता है, वेरी गुड, रेंट का खर्चा is a fixed expenditure.
तो रेंट जब मैं बांटूंगा बच्चे, यहाँ पर लिखूंगा रेंट का खर्चा, तो मैं क्या बोलूंगा, इधर देखो भाई, मेरा रेंट का खर्चा कितना हो रहा है, रेंट का खर्चा मेरा हो रहा है आ, कितना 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 आठ सौ रुपया। अगर आठ सौ रुपये रेंट का खर्चा हो रहा है, मुझे बताओ ये आठ सौ रुपये एक महीने का है या एक साल का? सर ये है ये है एक महीने का रेंट पर मंथ है। मुझे बताना एक साल का कितना आ जाएगा? सर एक साल का आ जाएगा मल्टीप्लाइड बाय बारह, ninety six hundred. Very good, एक साल का आ जाएगा नाइन्टी सिक्स हंड्रेड। अब लॉजिकली ये बताओ, ये जो नाइन्टी सिक्स हंड्रेड रेंट का आपने एक साल का खर्चा निकाला, ये किस मशीन पर है? रेंट का खर्चा ये पूरे डिपार्टमेंट का रेंट है, पूरे डिपार्टमेंट का रेंट है ये, या नई मशीन का रेंट है? इधर देखो, नई मशीन जितने एरिया में है उसका रेंट है, लिख रखा है ऑफ the department. और डिपार्टमेंट में तो इधर देखो ये पूरा डिपार्टमेंट कवर होता है। सर कौन सा? ये सारा का सारा, ये देखो ये सारा का सारा, ये रेंट का खर्चा कितना दे रखा है, ये पूरे पूरे डिपार्टमेंट का रेंट का खर्चा कितना दे रखा है साल का, नाइन्टी सिक्स हंड्रेड। लेकिन मुझे तो कितने एरिया का रेंट का खर्चा निकालना है, ये नई मशीन का, ये नई मशीन का। अब लॉजिकली सोचो, बड़े ध्यान से सोचना। मैंने क्या कहा कि देखो भाई, साल का ये जो खर्चा है, साल का रेंट का खर्चा है, ये सारे डिपार्टमेंट को मिला के है, सारे डिपार्टमेंट को मिला के। और रेंट का खर्चा बढ़ता किस पे है? फ्लोर एरिया, एरिया के बेसिस पे। इसका मतलब अगर मैं बोलूं सारा डिपार्टमेंट का एरिया कितना है, सोलह सौ स्क्वायर फीट, तो क्या गलत बोलूंगा? नहीं सर, अब तो बिल्कुल ठीक बोलोगे। सारे डिपार्टमेंट को मिला के सोलह सौ स्क्वायर फीट की जगह है। इसका मतलब ये जो नाइन्टी सिक्स हंड्रेड का रेंट होगा ये कितने स्क्वायर फीट एरिया का होगा? सोलह सौ स्क्वायर फीट का एरिया का होगा। बिल्कुल ठीक। मेरी न्यू मशीनरी कितने एरिया में विस्थापित है? सर ये हंड्रेड स्क्वायर फीट की जगह ले रही है। इसका मतलब अगर नाइन्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज का रेंट का खर्चा सोलह सौ स्क्वायर फीट की जगह पर हो रहा है तो सौ स्क्वायर फीट पे कितना खर्चा एलोकेट होगा, पहले तो ये बताओ। सर ये हो जाएगा ninety six hundred divided by sixteen hundred multiplied by hundred, ये आ जाएगा सर सिक्स हंड्रेड रुपीज। और लॉजिकली बताओ ये जो छह सौ रुपये आएगा ये एक साल का आएगा, हाँ है ना, क्योंकि आपने यहाँ पर मल्टीप्लाई किससे कर रखा था, मल्टीप्लाई कर रखा था बारह से, एक साल का आएगा। और एक साल में घंटे कितने हैं सर? एक साल में है चार हजार घंटे। तो प्लीज मुझे बताओ एक साल का एक घंटे का खर्चा कितना आ जाएगा? एक साल का कितना आया छोटे से डिपार्टमेंट का? छह सौ रुपया। कितना आया? छह सौ। आप कर देंगे एक घंटे का चार हजार घंटा डिवाइड, ये आ जाएगा सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन।
गलत नहीं, गलत निकाला, ninety six hundred divided by सोलह सौ इंटू सौ, ये आ गया छः सौ डिवाइडेड बाय फोर थाउजेंड करना था, ये आएगा point one five, zero point one five. Doubt आया एक बच्चे का? सर आज के लिए लास्ट क्वेश्चन रखिए because I have to go to somewhere. बच्चे लास्ट क्वेश्चन ही है, ठीक है ना, आपकी छः दस के आसपास, छः पाँच के आसपास क्लास खत्म हो जाएगी, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन ही आपका, एक घंटे का सेशन ही होता है हमारा। एक साढ़े सात आज क्लास है, साढ़े सात Unacademy पे, ठीक है ना, वो अच्छी है। वो ई ओ क्यू के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, शायद तुमने लगा लिए थे कल मेरे ख्याल से तो हर्ष, है ना। आगे देखो, बट आना वहां मजा आता है, ठीक है ना। आगे देखिए नेक्स्ट खर्चा बच्चे किसका है, लाइटिंग का। अब सर लाइटिंग का जो खर्चा होता है वो आपका फिक्स्ड खर्चा माना जाता है, और लाइटिंग का खर्चा कितना आ जाएगा, लाइटिंग का भी फिक्स्ड आ जाएगा लाइटिंग। अब जो बच्चे लाइटिंग का खर्चा है ये कैसे आएगा, ये देखिए प्लीज। लाइटिंग का खर्चा बोला कि टोटल खर्चा वैसे कितना है, एक सौ बीस रुपये पर मंथ है। मुझे तो पहले साल पे, साल का बताओ कितना आएगा। एक्चुअली मैं साल पे पता है क्यों लेके जा रहा हूँ हर खर्चे को, क्योंकि मैंने डिवाइड साल के घंटों से करना है। डिवाइड में किससे कर रहा हूँ बच्चे, साल के घंटों से डिवाइड करता हूँ, तो इसलिए मुझे मेरे पास जो न्यूमरेटर होना चाहिए वो भी साल का ही होना चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक काम करते हैं, एक सौ बीस रुपये एक महीने का है, साल पे तो बताओ पहले कितना आएगा। सर ये आ जाएगा one double four double zero, very good. और अब ये जो साल का खर्चा चौदह सौ चालीस रुपये आया, ये किस पे आता है बच्चे, बीस पॉइंट्स पे, क्योंकि लाइटिंग का खर्चा पूरे डिपार्टमेंट का है और पूरे डिपार्टमेंट लाइटिंग का खर्चा बढ़ता है लाइटिंग पॉइंट्स पर। सर अगर लाइटिंग पॉइंट्स ना गिवन होते तो तो बढ़ता एरिया पर, तो किस पे बांटते, अगर लाइटिंग पॉइंट्स ना गिवन होते तो एरिया के ऊपर बांटते, एरिया बेस मानते इन खर्चों को बांटने का। तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा सर, ये चौदह सौ चालीस रुपये खर्चा बीस लाइटिंग पॉइंट्स पर हो रहा है, लेकिन वो मशीन कहाँ पर पड़ी है, वहां पर कितने लाइटिंग पॉइंट्स हैं, सिर्फ तीन लाइटिंग पॉइंट्स हैं। तो ये आ जाएगा बच्चे एक साल का खर्चा नए डिपार्टमेंट का, one double four zero divided by twenty multiplied by three, ये आ जाएगा दो सौ सोलह रुपये, लेकिन हमें तो एक घंटे का चाहिए, divided by four thousand hours, divided by four thousand hours, ये आ जाएगा पॉइंट जीरो फाइव फोर। बस अब क्या है, टोटल करना है। अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में आता तो कितना टाइम लगना चाहिए इसे सॉल्व करने में, I think पंद्रह से बीस मिनट्स। मैं आपको ना हर एक एलोकेशन बताऊंगा बच्चे, टाइमिंग, टाइम मैनेजमेंट का, ठीक है ना। मैं आपको बताऊंगा कैसे टाइम मैनेजमेंट करना है। यस, इसको लग जाता है आठ नंबर के आसपास का क्वेश्चन आता है और लग जाते हैं पंद्रह से बीस मिनट लग जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, इतना लगेगा। गलती होने, गलती भी ना होना ये भी देखना है, एक्यूरेसी के साथ करना है हमने। और एक बात बताऊं, एग्जाम में तो तुम लोग शक्तिमान बन रखे होते हो, जिस क्वेश्चन को आमूमन तौर पर आधा घंटा लगना चाहिए तुम पंद्रह मिनट में निपटा देते हो उसे, ठीक है ना। सर ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपके पास ऑर्डिनरी Machine Hour Rate Machine hour rate twelve point three seven five plus point zero seven five plus point one five plus point zero five four plus point five plus eighteen point seven five, ये आ जाएगा thirty one point nine zero four rupees. तो ये था बच्चे प्यारा सा सवाल आपका। और वैसे तो मैं आपके लिए खूब सारे क्वेश्चन लेके आया था, देखो इधर देखो क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन टेन है, क्वेश्चन इलेवन है, क्वेश्चन ट्वेल्व है, तो खूब सारे क्वेश्चन, ठीक है ना। ये सारे ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आगे भी हैं। ये देखो ये सारे ढेर क्वेश्चन है आपके सामने, लेकिन बच्चे वही हमारे पास समय लिमिटेड होता है। और यही मैं कहता हूँ, आप प्लस कोर्स में आए हमारे साथ, प्लस कोर्स में सिर्फ दो तीन क्वेश्चन ही, ढेरों क्वेश्चन का प्रैक्टिस किया जाएगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, आपके प्रैक्टिस क्वेश्चन, ठीक है ना। और सर एक बार फिर से बता दीजिए ज्वाइन करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा। बच्चे वही, आप Unacademy के प्लस पेज पर जाएं, वहां पे SUBSCRIPTION ले सकते हैं। इकतीस दिसंबर तक डिस्काउंट चल रहे हैं, हैवी डिस्काउंट चल रहे हैं। आपको सिंपल क्या करना है, जब पेमेंट करने लगेंगे ना, आप पेमेंट करने लगेंगे, आपने सिंपल क्या डालना है बच्चे, CommerceMantra का रेफरल कोड डालना है। रेफरल कोड यहाँ पर, ठीक है ना, मैं फिर से दिखा देता हूँ ये रेफरल कोड कैसा दिखता है। ये देखो, जब पेमेंट करेंगे ना, यहाँ पर रेफरल कोड का ऑप्शन होता है, यहाँ पर क्या करेंगे, CommerceMantra डालना है सिर्फ आपने, और CommerceMantra कोड डालते ही इंस्टेंट आपको टेन परसेंट का तो डिस्काउंट मिल ही जाएगा। लेकिन अगर आप इसका स्क्रीनशॉट मुझे इस नंबर पर पेमेंट का भेज देते हैं, इंस्टेंट मैं आपको दस परसेंट एक्स्ट्रा पेटीएम कर दूंगा, ठीक है ना। ज़्यादा जानकारी के लिए बच्चे इस नंबर पर आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, आपको पूरी इन्फॉर्मेशन आपको बता दूंगा कैसे आप डिस्काउंट का भरपूर फायदा उठा सकते हैं। छः महीने के कॉस्ट में, छः महीने का प्लान कितना है, चौदह हज़ार का। मैं आपको एक साल का प्लान चौदह हज़ार में दिलवा रहा हूँ, एक साल का प्लान चौदह हज़ार में। ज़्यादा जानकारी के लिए अभी क्लास खत्म होते इस कॉन्टैक्ट नंबर पर फोन कीजिएगा, ज़्यादा जानकारी अगर लेना चाहते हैं तो। सर Unacademy पर कॉर्पोरेट और अदर लॉ के बेस्ट फैकल्टी कौन सा है? हर्ष गुप्ता, बड़े ध्यान से सुनिए, फैकल्टी सभी बेस्ट होती हैं, ये डिपेंड करता है बच्चे के ऊपर कि उसके कंपेटेबल कौन है। समझ पा रहे हो बात आप? इसीलिए Unacademy बड़े डिफरेंट एडुकेटर्स की चॉइस देता है। जैसे मान लीजिए अगर मैं टैक्स की बात करूं, इधर देखो टैक्स की बात करूं, भाई टैक्स जसप्रीत सिंह जौहर सर भी करवा रहे हैं, टैक्स सीए सतबीर साहब भी करवा रहे हैं, टैक्स चार्टर्ड अकाउंटेंट, ये तीनों ही चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, ये तीनों ही टैक्स करवा रहे हैं, बताओ सी राजकुमार भी करवा रहे हैं, और एक ही, अब सिलेबस तो सी इंटर का ही सेम ही है, ठीक है ना, करवा तीनों ही टैक्स रहे हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि ये Unacademy चॉइस दे रहा है, ठीक है ना। हजारों टीचर्स, मतलब यहाँ पर तो हम हम सभी हैं, ये सारे टीचर्स आप जिससे भी मन है उनसे पढ़ सकते हैं। समझ पा रहे हैं हर्ष गुप्ता, ऋतिक भाई मैं तो हूं ही, मैं सिर्फ क्या पढ़ाता हूँ, Cost Accounting और फाइनेंशियल मैनेजमेंट। लेकिन अभी मेरा सब्जेक्ट क्या चल रहा है, Cost Accounting, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कॉस्टिंग तो मैं ही करवा रहा हूँ अभी फिलहाल। बाकी सभी लोग जैसे सुधीर सचदेवा सर लॉ करवा रहे हैं, लॉ और कौन करवा रहा है आपको, लॉ और कौन करवा रहे हैं? काफ़ी सारे टीचर्स और भी लॉ करवा रहे हैं आपको बच्चे, जैसे रजत जैन सर हैं, रजत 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 सर भी काफ़ी कुछ नया करवा रहे हैं, ठीक है। तो बच्चे आप पे डिपेंड करते हैं कॉर्पोरेट अदर लॉज के किन टीचर से आप पढ़ना चाहते हैं, ठीक है। तो यस, Unacademy बच्चों को चॉइस दे रही है, बच्चों को जो भी पसंद आए आप उनकी क्लास। थ्री इडियट्स में रेंचो नहीं था, रेंचो जैसे वो हर किसी क्लास में जाकर नहीं बैठ जाता था, है ना, किसी किसी भी क्लास में घुस के पीछे बैठ जाता था, वैसे ही Unacademy आपको चॉइस दे रही है बच्चे, किसी भी क्लास में आप कभी भी एंटर हो सकते हो। आपको सिंपल क्या करना है, एक महीने का वो जो भी मंथ का Subscription परचेज करना है, आप उसके बाद कुछ भी देखो, किसी टीचर की मर्जी क्लासेस लगाओ, आपको खुली छूट है, ठीक है ना। वेरी गुड, हर्ष गुप्ता कहते हैं okay I understood sir, I will come at Unacademy. Very good बच्चे, वेरी गुड। और मैंने आपको Subscription प्लान भी बता दिए हैं। बच्चे मुझसे पूछ रहे हैं सर दो साल का कितने का पड़ेगा? बच्चे दो साल का वैसे तो कितने का है, अट्ठाईस हज़ार का है, अट्ठाईस हज़ार का है दो साल का। और लेकिन अगर आप CommerceMantra कोड डालते हैं इंस्टेंट टेन परसेंट तो मिल ही जाएगा, एडिशनल टेन परसेंट DISCOUNT में तो मैं और दे सकता हूँ पेटीएम पेटीएम के जरिए, ये पेटीएम के जरिए। तो आपको पहले क्या करना पड़ेगा, इसकी पेमेंट करनी पड़ेगी कितनी, अट्ठाईस हज़ार माइनस टेन परसेंट, ये होगा बच्चे आपका पच्चीस हज़ार दो सौ। इतना आप पेमेंट करेंगे, मैं आपको एडिशनल एडिशनल अट्ठाईस सौ और माइनस कर दूंगा, ठीक है ना, वो पेटीएम कर दूंगा। ये पड़ेगा बाईस हज़ार चार सौ का। कौन सा, दो साल का, दो साल का आपको बाईस हज़ार चार सौ का पड़ेगा। और बारह महीने का मतलब चौबीस महीने का इफेक्टिवली कितना पड़ जाएगा, बटा चौबीस महीना, ये पड़ेगा आपको नौ सौ तैंतीस रुपये। बताओ नौ सौ तैंतीस रुपये महीना सीए की कोचिंग, बताओ नौ सौ तैंतीस रुपये महीना। और किनसे पढ़ोगे आप दो साल तक, ये सारे जितने एडुकेटर्स हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर बच्चे बच्चे पूछे सर इंटर तो है ही एक साल का, पूरा इंटर अगर करना हो तो सर एक एक साल में हो जाएगा दोनों ग्रुप्स, तो हम एक साल का एडिशनल क्यों करें? मेरे बच्चे मेरे बच्चे फाइनल भी तो है, फाइनल भी फाइनल की भी तैयारी कर सकते हो यहाँ से, ठीक है ना। तो within time frame within time frame आप हर एक हर एक का तैयारी कर सकते हो, ठीक है ना। विद इन टाइम फ्रेम एक ही Subscription परचेज करके फाउंडेशन भी देखो, इंटर भी देखो, कुछ मर्जी देखो, ठीक है ना, कुछ मर्जी देखो, ये आपकी चॉइस है। बोला कि अन सर Unacademy इतना कुछ दे रहा है, Unacademy मालिक कौन है? आपने नाम सुना रोमन सैनी का? रोमन सैनी अगर नहीं सुना, अगर नहीं सुना Gaurav sir, Roman Saini sir, ठीक है ना। रोमन सैनी का आपको बताता हूँ, Roman Saini Roman Saini youngest AIIMS से पास आउट डॉक्टर है, एम्स से पास आउट डॉक्टर है। Roman Saini youngest I A S officers है, आई ए एस ऑफिसर है, एम्स के डॉक्टर से रेजिग्नेशन दिया, आई ए एस ऑफिसर से रेजिग्नेशन दिया। उसके बाद को फाउंडर हैं Unacademy के। इनके बारे में गूगल कीजिएगा, यूट्यूब पर देखिएगा इनको, रोमन सैनी को, तुम्हें पता चलेगा Unacademy के ऑनर कौन है। ठीक है सर, इसके अलावा कोई सवाल बच्चे? ऋतिक आपको कोई सवाल बच्चे? हर्ष कोई सवाल है तो प्लीज़ बताइए।
नहीं तो मुझे इजाज़त दीजिए, प्लीज़ बोलिए कोई डाउट और कोई है तो। सर आपका नंबर बता दो, कॉन्टैक्ट नंबर, ताकि हम उसी पे फ़ोन कर सकें। ये रहा बच्चे, मेरा व्हाट्सएप नंबर भी यही है, मेरा फ़ोन नंबर भी यही है, nine eight seven two six triple three one zero. नालायक मुझे अभी कॉल करने लगे, नालायक को अभी नहीं करना, ठीक है, ये ख़त्म होने के बाद कीजिएगा। प्लीज़ बोलिए, तीस सेकंड का इंतज़ार और, प्लीज़ बोलिए अगर कोई डाउट है तो आपको। ठीक है, बच्चे कहते हैं हमें सब समझ आ गया है सर, वेरी गुड, शाबाश। तो यस, ये चॉइस आपके ऊपर है, आप कौन सा लेना चाहते हैं बच्चे, बारह महीने का प्लान लेना चाहते हैं या चौबीस महीने का? बारह महीने का इफेक्टिव रेट कितने का पड़ेगा अगर मुझसे डिस्काउंट लोगे तो एक हज़ार एक सौ सतासठ रुपये, और चौबीस महीने का इफेक्टिव रेट पड़ता है बच्चे नौ सौ तैंतीस रुपये। इकतीस दिसंबर लास्ट डेट है इस डिस्काउंट पॉलिसी का, तो उससे पहले पहले मन बनाओ और मुझे बताओ। No question, please adjourn the class. And ठंड बहुत पड़ रही है, बहुत ठंड है। मैं टी शर्ट, ये देखो, ये टी शर्ट दिखा रहा हूँ मैं, नहीं तो ऐसे बैठता होता हूँ मैं, ठीक है ना भाई साहब, बहुत ज़्यादा ठंड है। ठीक है बच्चों, आज के लिए इस क्लास में इतना ही, मिलते हैं Unacademy पे साढ़े सात क्लास है ई ओ क्यू की प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की, तो जिसने देखनी है वो साढ़े सात बजे Unacademy पे आ सकता है। क्या करना है सिंपल, आपको Unacademy पे जाकर Raghav Wadhwa सर्च करना है, Raghav Wadhwa, और साढ़े सात तक साढ़े सात तक आ जाइएगा, मैं आपका इंतजार करूंगा। Thank you बच्चों, आज के लिए इस क्लास में इतना ही, मिलते हैं मिलते हैं मिलते हैं मिलते हैं कल। कल शायद एक साढ़े साढ़े दस बजे क्लास होगी सुबह, ठीक है ना, मिलते हैं कल। बाय मेरे प्यारे बच्चों, बाय बाय। अच्छा लगा मिलके, ठीक है ना, आते रहा करो ऐसे ही, बाय।